तो अब बस दो दिन बचे आईपीएल को और उससे पहले बहुत ज़्यादा बवाल हो चुका है ऑलरेडी, जो कि दोनों टीम्स की वजह से आईपीएल का पहले इतने ज़्यादा इंजरीज आज से पहले शायद तक कभी नहीं हुई है। पहले डेवन कॉनवे जो कि फर्स्ट हाफ के आईपीएल से बाहर हो चुके हैं, दूसरी तरफ मथीशा पथिराना बहुत एंकल इंजरी की वजह से I think first second match ना ही खेले, कुछ ज़्यादा वो शायद तक सीएसके वालों को इतना फर्क नहीं पड़ता क्योंकि सीएसके की टीम है माई भाई गड़े मुर्दे उखाड़ देते हैं। और दूसरी तरफ है आरसीबी, बॉलिंग लाइनअप तो भाई जो खतरनाक बनाई है इस बारी आईपीएल में, क्या ही बोल सकते हैं उनका। बहुत ज़्यादा इंजरी ड्रामा हो चुका है ऑलरेडी आईपीएल में, जिसकी वजह से जैसे मुंबई इंडियंस में सन बैरनडॉफ उनकी जगह रिप्लेसमेंट में लिया है ल्यूक वुड को, जो कि एक बेटर ऑप्शन है लेकिन इतना भी ठीक नहीं। डेवन कॉनवे के फर्स्ट हाफ से बाहर निकले सीएसके को थोड़ा बहुत फर्क पड़ेगा because of Gaekwad और कॉनवे दोनों सेट हो चुके हैं ओपनिंग में। सीएसके के लिए एक बेटर ऑप्शन था, लेकिन उसके रिप्लेसमेंट में एक और है ऑप्शन सीएसके के पास जो कि उन्हें अच्छी पार्टनरशिप दे सकता है। तो आज हम लोग बात करेंगे आरसीबी वर्सेस सीएसके की प्रोबेबल प्लेइंग 11 के बारे में। सीएसके के प्लेयर्स की बात करें तो बहुत बढ़िया टीम है, क्या ये ऑक्शन में बवाल करके गए हैं। डेरिल मिचेल, रचिन रविंद्र, एक से एक क्वालिटी प्लेयर्स को लेके गए हैं सीएसके वाले। प्रोबेबल प्लेइंग 11 की बात की जाए, स्टार्ट करते हैं ऋतुराज गायकवाड़ से। पिछले साल इनका फॉर्म बहुत अच्छा था, बहुत मतलब बहुत अच्छा था। जीटी के अगेंस्ट ही अकेले बैट्समैन थे, रन पे रन मार रहे थे जीटी जैसी प्राइम टीम के खिलाफ। और फिर दूसरे नंबर पे आते हैं जो कि ओपनर में वैसे रूमर्स आ रहे थे कि एमएसडी है, माही भाई ओपनिंग कर सकते हैं, लेकिन नहीं, Rachin Ravindra first IPL debut है इनका, जो कि बहुत अच्छा होने वाला है क्योंकि इनकी world cup performance is the class, बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस वर्ल्ड कप में इन्होंने दी थी और ऐसा होप करते हैं कि आईपीएल में भी ये उतना ही अच्छा परफॉर्मेंस दे। तो हम तीसरे नंबर की बात करें तो अजिंक्य रहाणे, पिछले साल इन्होंने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, तो तीसरे नंबर पे इज द बेटर ऑप्शन। अब चौथे नंबर की बात करें तो दो ऑप्शन आते हैं, डैरिल मिचेल या मोइन अली, लेकिन डैरिल मिचेल फिफ्थ नंबर पे भी अच्छे खेल खेल सकते हैं, तो हम चौथे नंबर पे मोइन अली को लेंगे, फिफ्थ नंबर पे डैरिल मिचेल। अब सिक्स्थ नंबर की बात करें तो शिवम दुबे, पिछले साल इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था फाइनल में भी और उसके पहले भी सारे मैचेस में इन्होंने बहुत अच्छा, और आरसीबी के खिलाफ इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है। तो सिक्स नंबर पे शिवम दुबे, सातवें नंबर पे हम्म, माही भाई as a captain wicket keeper क्योंकि माही भाई इस साल का लुक इनका बहुत बढ़िया है और इस साल का जो करियर दिख रहा है, क्योंकि पिछले साल माही भाई जाडेजा के भी बाद बैटिंग करने आ रहे थे, जो फैंस को अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि माही भाई की बैटिंग देखने के लिए बहुत सारे लोग आ रहे थे। तो सेवन नंबर पे माही भाई, एट नंबर पर रविंद्र जाडेजा, दीपक चहर, इनके बेस्ट बॉलर्स में से एक दीपक चहर, शार्दुल ठाकुर, ये इस साल बवाल मचा सकते हैं बॉलिंग में, क्योंकि सीएसके में इनकी वापसी हो रही है ऑलमोस्ट दो तीन साल बाद सीएसके में इनकी वापसी हो रही है। तुषार देशपांडे पिछले साल के सीएसके के इम्पैक्ट प्लेयर, और वो कैसा इम्पैक्ट दे रहे थे आप सबको पता है। फिर अगर मथीशा पथिराना वापस आते हैं, क्योंकि उनका कुछ कंफर्म नहीं है, इंजरी एंकल इंजरी की वजह से उनका कुछ कंफर्म नहीं है कि वो खेलेंगे या नहीं खेलेंगे पहले कुछ मैचेस, और अगर मथीशा पथिराना आते हैं तो तुषार देशपांडे इम्पैक्ट प्लेयर में रह सकते हैं, और वरना अगर नहीं आ रहे तो इम्पैक्ट प्लेयर में हम मिचेल सेंटनर या महेश तीक्षणा को भी ले सकते हैं। तो ये थी मेरी सीएसके की प्लेइंग इलेवन, मेरी प्रोबेबली। दूसरी टीम की बात करें आरसीबी, आरसीबी की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो बैटिंग बहुत ज़बरदस्त, आरसीबी की बैटिंग उतनी ही अच्छी है जितनी उनकी बॉलिंग, मतलब क्या ही बोले, जो जो ऑक्शन में इन्होंने किया है बोल सकते हैं। अभी बॉलिंग इन्होंने पूरी ग्रीन को लेने के पीछे पूरी लाइनअप छोड़ दी इन्होंने अपनी बॉलिंग की। हेजलवुड को निकाल दिया, हसरंगा को निकाल दिया, सबको रिलीज कर दिया, ऑलमोस्ट सिर्फ मोहम्मद सिराज को रखा। आरसीबी की बैटिंग बहुत अच्छी, इनके पास 200 रन खा मारने वाली बैटिंग है और 200 रन खाने वाली बॉलिंग भी है। तो इस बार आरसीबी का जो लोग बोल रहे थे कि इस साल का नाम दे, इस साल का नाम दे, रुको भाई, बॉलिंग इतनी भी अच्छी नहीं है कि आप बोल सको। आरसीबी के प्लेइंग इलेवन के तरफ बढ़ते हुए ओपनिंग में आएंगे विराट कोहली और फाफ डुप्लेसिस। तीसरे नंबर पे बात करें तो पिछले साल वो नहीं खेल रहे थे रजत पाटीदार। अब चौथे नंबर की बात करें ग्लेन मैक्सवेल, इनका वर्ल्ड कप का परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया था, जो इन्होंने अफगानिस्तान के सामने 200 लगाए, उसके बाद और भी इनका परफॉर्मेंस अच्छा हो गया। चौथे नंबर पे ग्लेन मैक्सवेल। पांचवें नंबर पे देखा जाए तो कैमरन ग्रीन, अगर वो खेले तो, because of उनकी किडनी इंजरी की वजह से उसकी जगह सुयश प्रभुदेसाई ले सकते हैं, जो कि I don't know कैसे खेलते हैं, मैंने कभी खेलते देखा नहीं है, और होपफुली ये अच्छे साबित हो आरसीबी के लिए।
सिक्स नंबर पर बात करें तो दिनेश कार्तिक, इन्होंने ऑलमोस्ट वन ईयर से क्रिकेट नहीं खेला है, कमेंट्री करते हैं। तो होपफुली पिछले साल इनका कोई अच्छा साल रहा नहीं, कोई इतनी परफॉर्मेंस अच्छी रही नहीं है, तो हो सकता है ये इस बार तो अच्छा खेले। और रूमर्स आ रहे हैं कि इस आईपीएल के बाद ये रिटायर भी हो सकते हैं, तो होपफुली ये इस साल अच्छा खेले। सातवें नंबर की बात करें तो महिपाल लोमरोर अच्छे है प्लेयर, ठीक है। आठवें नंबर की बात करें तो फिर हम आते हैं Mohammed Siraj, one of the best bowler of RCB. यही एक बॉलर है जो ठीक है आरसीबी में। फिर अल्जारी जोसेफ, इस साल के आरसीबी के सबसे एक्सपेंसिव प्लेयर जो इन्होंने परचेज किया है आईपीएल ऑक्शन में, बारह करोड़ दिए गए इन्हें। और आरसीबी चिन्नास्वामी जैसे स्टेडियम में जहाँ बैट्समैन का स्टेडियम कहा जाता है, वहाँ पे इनकी इकोनॉमी बहुत ख़राब होने वाली है, जिसको आरसीबी का बहुत लॉस होने वाला है। फर्ग्यूसन दसवें नंबर पे, यही एक बॉलर है जो इन्होंने आईपीएल ऑक्शन में अच्छे से परचेज किया है। ये हो सकते हैं कि आरसीबी इन्हें खिलाए और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करे ये। अब ग्यारहवें नंबर पर मैं थोड़ा कंफ्यूज था, दो बॉलर आए मेरे नाम पे, टॉम करन और आकाशदीप। आकाशदीप ने अपने debut match test, test debut match में इंग्लैंड के सामने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दी थी, इसलिए वो अच्छे प्लेयर बन सकते हैं आरसीबी के लिए। और इम्पैक्ट प्लेयर में बात की जाए तो या तो यश दयाल या तो फिर टॉम करन। तो गाइज ये थी मेरी आरसीबी और सीएसके की प्लेइंग इलेवन की वीडियो, जो कि प्रोबेबली मेरी प्लेइंग इलेवन है। That's it for today, मिलते हैं अगली वीडियो में।